हलो मेरे प्यारे छात्रों आप सभी का स्वागत है आज आप सभी को समाजिक विज्ञान का पेपर हल कराने वाले हैं आपको समाजिक विज्ञान से मांचित्र से संबंदित जो सवाल पूछे जाते हैं उन सभी सवालों को मांचित्र पे आपको भर के बताने वाले हैं और कैसे आपको भरना चाहिए जिससे एक जामनर आपका एक नंबर भी न काटे ठीक है यह देखिए समाजी विज्ञान का आप पहले पेपर देख सकते हैं देख लिए पूरा क्या है आपका पेपर है यही पेपर आपको हल कराएंगे तो चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं त आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरू कर दीजिएगा देखिए जिब समाजी विज्ञान का आपको पेपर मिलेगा यहां पर लिखा रहेगा समय आपको समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रे मिट का और पूरांक रहता है ठीक है अब इस समाजी वि लंवेकर रहता है इसके साथ में सभी प्रशन करना अनिवार्य होता है अगला है कि अगला है अगला निदेसlets आप जाल लिजए कि ओमाल सीट पर उत्तर यदि आप एक बर अंकित कर देते हैं तो उसे काटना नहीं है नहीं रेजर ना वाइट नहीं इन सब का प्रियोग कदापी आपको नहीं करना रहता है खंडबा है उसमें पचास अंक के लिखित परसन होंगे इसमें भी आपकी दो भाग होंगे अच्छे सा आपको बताने वारे हैं ठीक है प्रतेक प्रसने के लिए निरुधारित अंक उसके सम्मुक अंकित किया गया है यह देखिए आपको जितने भी इंपॉर्टे निर्देश थे आपको बता चुके हैं यह कुछ निर्देश आप पढ़ भी सकते हैं यह नहीं भी होगा एक कापी लेकर उसको नोट कर लीजिए देखिए यहां से आपको प्राराम होता है खंड जिसमें पहले आपको बताया जाएगा बहुई कल्पी प्रशन यहां आप देखिए निर्देश दिया गया है नीचे दिये गए प्रशनों के परतेक के चार विकल्प दिये ग पड़के ही आप उतर दीजिएगा देखिए यहां पर है विक्टर इम्मेनुवल दियुत्य ने दिया था जूसेपी मेसिनी यह आटवान विसमार्क यह जूसेप गरिबाल्डी जिस प्रशन का आपको एंसर हो कमेंट बाक्स में आप जरूर लिखिए ठीक है तीस प्रशन को देखते हैं अगला प्रसन देख सकते हैं कार्ण ला से संबनिय देश है ठीक है कार्ण ला जू यह जो है यहां ड्रू头 करेंग सब्सक्याइब सब्सक्राइब होगा अगला प्रस्ण देखिए नेपोलियन बोनापार्ट की प्राजे कब हुई थी तो आपको आपसंदेखिए दिया है 1810 में हुआ था अगला प्रस्ण देखिए चौथा नंबर का कि महामंदी का सबसे बूरा असर पड़ा था यानि कि महामंदी का सबसे बूरा असर किस पर पड़ा था यानि के तकनीकी पर पड़ा था या किर्शी के च्छेतर पर या परिवहन पर या उपरियुक्त मैं सjak कोई नहीं देखिए जब महामंदी आया था तूझसर समय सबसे ज्यादा बूरा असर जो देखने के लिए मिला था किरसी के छेत्रों पर देखने के लिए मिला था तो इस प्रश्ण का सही जो आप वीवला अप्सन क्या हो जागा आपका सही होगा अगला प्रश्ण देखिए ठीक गुलाम गिरी किसकी रचना है यह ध्यान से आप पढ़िए इसका एंसुरत हम रट लिजी आप ठीक ह है यह दो हजर पचीस के पेपरों में जैसे आपको प्रश्ण करा रहे हैं यहीं सब प्रश्ण आपको देखने के लिए मिलेगा तो गुलाम गिरी किसकी रचना है यह आपका है जो अतिवा फूले खीत इस प्रश्ण का सही जो क्या होगा यह वाला आप्सन सही हो जाएगा कि जो अतिवा फूले के द्वारा जो लिखा गया क्या लिखा गया तो कौन से पुछ तक गुलाम गिरी लिखा गया था ठीक अगला देखे छटा नंबर का सवाल क्या है आपका कि निमनली कित मैंसे कौन सा विसे संग सूची से संबादित नहीं है देखिए आपको संग सू सूची मतलब होता के अंदर सरकार के बारे में आपको बताना है यहां पर प्रतिर अच्छा होता है आपका संग सूची का विसे होता है इसका सही जवाब और प्रशनों को जरूर याद रखीए अगला प्रसंद देखिए भारति सनविधान में भासाओं को किस अनुसूची में रखा गया है देखें आपकी तो बाइस बासा हो जरूर आप एप अपको बता दे कि वर्तमान समें टोटल बाइस बाइस भासा है 2 इस आठिवा अनुशूची जों आहां फ़एस भासा को अगला प्रसंद देखिए कि भारती सन्य विधान के बारे में निम्नली खित में से कौन सा कथत आपको गलत बताना है तो आप ध्यान से प्रशन को पढ़के इसका एंस्वर आप दीजिएगा देखिए आप आप सन्य को जब ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको एंस्वर कभी भारती सन्य विधान में किसी एक धर्म को राज की धर्म नहीं माना गया है आप सन्य में यह गलत हो जाएगा आपका यहां पर देखिए सभी लोग लोगों को किसी भी धर्म का पालन करने की आजादी होता है यानि कि किसी भी धर्म के आप लोग है तो आप सन्य विधा एसका सही जबब क्या होगा इवेल आपसान सही हो जाएगा अगला देखिए प्रश्ण जन्ता का जंता के लिए साशन किस सासाध्य की विसेश्था यहां बदेखें जन्ता का जन्ता के लिए सासन लएं सफ़ी को पता है कि आपका मुख्यमंत्री रहे हुआ साशन को जाते हैं यहाँ पर राजतन्त्र होगा लोकतंत्र होगा यह ताना शाही होगा यहां पर क्या होगा आपका लोकतंत्र होगा ठीक है जनता के लिए जो सासन होता क्या कलता हो लोकतंत्र और आपको पता है भारत एक लोकतंत्र देश है ठीक है अगला देखिए लोकतंत्र की मुल्यांकन के दृष्टी से निमनलिकित मे से कौन सा बिंदू लोकतंत्र की विवस्था की अनुरूप नहीं है, यहाँ पे देखें नहीं पूछा है, सुवतंत्र और निस्पच चुनाओ था, ठीक है, कथन सही है, ब्यक्ति की गरिमा इसमें देखा जाते हैं, सही है, कानून की समच समानता भी इसमें भारत में लोकतं सही होगा, अगला प्रसन आप देखिए, उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों का निमनलिकित में से कौन सा वर्गिक्रण सही पूछा है, कि कौन सा वर्गिक्रण यहाँ पे सही है, यहाँ पे देखें आपका आपसन है, केवल जय वहता है, केवल अजय होता है, जय और अजय दोनों होता यह उपरिक्त में से कोई न होते हैं आपका जयव संसाधन भी आप पढ़े होगे अगला देखिए बारा नंबर का प्रताव अंतराष्टी प्रिथ्वी संम्मिलन किस नगर में आयूजित किया गया था ठीक है निव यार्क में रियूडी जेनेरेरा में पेरिस में या नहीं दिल्ली में ठीक है प्रताव अंतराष्टी प्रिथ्वी संम्मिलन अगर्ण सब्सक्राइब में आपको यह मेहनत मेरा पसंद आ रहा है तो एक वीडियो को लाइक जरू कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास वीडियो का अधिक से अधिक से जरू किजिए और नंबर के देखिए खारीब की फ अगन खरीब का फसल क्या होता है पर यही पता होना चाहिए खरीब के फसल के अंद्रगत आथah fine look ke partner आप सभी को पता है कि धान आता सकते हैं ताद अब पता है कि धान और चावल कब अजाता है और इसको कब यहां बोने की Bishop कब बोया ठीक है यह किस्में पाई जाता है आप सभी प्रारंब भोहिए जाता है उठीक है तो याद रख सकते हैं अगला अगरे ता बाता नेरियों тоб रहाँ पर करा चाहिंवाण दिक से भी आप उर्जा प्राप्त नहीं हो का चूना पत्र जो है अप्र यौगी कह या पधात मान सकते इससे B यूजा नहीं हो लेकिन प्राक्रतिक ग्यस क्या है कर सकते हैं इसका सभी जोड़ाब चाहिए छुट्प इसके अंत्रागत अपका क्यों आपका इसके अंत्रागत कियों इसका इसके आपका आपका सुने ऑगए कि आपका जो वस्तर बनाए जाता है रेसम के कीट से बनाए जाता और इसकी क्या किया जाता है रेसम के कीट के लिए खेती की जाती है ठीक है रेसम के कीट की जाती है तो यहाँ पर वस्तर जो बनाएंगे आप रेसम के कीट से जो बनेगा यह प्रकार के किरसी आधारित उद् इतना जोन होता है देखिए 16 होगा 18 होगा दस होगा यह बार होगा तो रेल प्रखंडों की कुल संख्याज होता है टोटल अठार होता है इसे आप जरूर याद रखिएगा ठीक है अगला देखिए 17 नमर का यहां पर ध्यान दीजिए क्या है कि सूचना संचार प्रयोद्य की आर्थिक छेत्रक आपको बताना है कि सूचना और संचार को किस के अंतरगत रखाया प्राथमिक कैंतरगत द्यूतिय कैंतरगत त्यूतिय कैंतरगत यह चतुर्थ कैंतरगत दीखिए प्रथम चेत्र द्यूतिय कैंतरगत जरूर आप पहल लिजिएगा सूचना और प्रद् प्रतिव्यक्ति आये पर और शाच्छा अधिनियम किस वर्स पारित हुआ था यहां उपभुख्ता सुरच्छा अधिनियम किस वर्स पारित की अगयत इसका बताना आपको यह पारित की अगयत इसका सही जो अब डिवलाप्शन सही हो जाएगा ठीक है देखिए उन्नीस नंबर का सवाल क्या आपका कि किसी देश का विकास आधारित होता है यहां किस पर प्रतिव्यक्ति आये पर और उसा सच्छा तरदर पर लोगों की स्वास इस्तिति पर देखिए किसी देश की विका स्वास होता है वह प्रतिव्यक्ति आये पर भी निर्वर करता है और उसा सच्छा तरदर पर भी और लोगों का स्वास इस्तिति पर इसका सही जब क्या डिवलाप्शन सही हो जाएगा अगला प्रस्ण देखिए मन रेग कारेकरम किस वर्ष प्रारम हुआ था दो हजार में मन रेगा जो होता है किस वर्ष प्रारम किया गया था यह सभी आप प्रशनों को देख सकते हैं और याद जरू कर लीजिएगा देखिए खंडबह है अब खंडबह में क्या करना था वड़ात्मक फर्ष्ट है निम्लिकित प्रशनों के उस्तर अस्ति शब्दों में देना का रहता है कि इन सभी प्रशनों को आप सकते हैं आपको मांचेत्रे सवाल कराएगा ँसला वालों कर illustrated हैं यह सबीप्रशन को चार्चार नंबर करते हैं यहां पर देसे निदेगे क्या है आपका प्रथा में विश्यूई देखे समय भारत का और उत्पात क्यों बढ़ा इस प्रशन को जरूरु चाहिए यार कर लिजिए और जी 77 देशों से आप क्या समझते इसके बारे में आपको पहना पड़ेगा और सभी प्रशनों को आप जरूरु याद रखे है अकलर प्रशन का प्रशन का प्रशन है लोगतंत्र शासन की अन्य ब्योस्थाओं से बेस्पस्थ कीजिए ठीक है यह अथमा में दिया रहता है लोगतंतर किस प्रकार उत्तरदाई जिमेवार और वैद्य सरकार का गरण करता है 네 मिभी प्रशनों को आप एक भार देखे देखिए सभी दिरग उतरी प्रश्ण है यहाँ सभी प्रश्णों का जरूर देख लिए और प्रश्णों लीकिंवीariat क्रेशनों कि ट्यार कर लीजिए छलिए पराणम होता है मांचित्र यह मांचित्र क 시청 मैंचित्र काइसे भृवाय किसे यहां वहाभ दहें वाले ठीक है देखे निम्रकित का अस्थानों को भारत के दिये गए रेखा चितर पर प्रिष्ट तेरह पर यह इस चिन्य द्वारत नाम सही दर्साना है सही नाम सही अस्थान के लिए सवाल क्या है कि वह अस्थान भारती राष्टी कांग्रेश का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था कहां पर हुआ था देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा यहां पर संजरूर ध्यान दीजिएगा ना और 1920 में पूचा है कि वह अस्थान भारती राष्टी कांग्रेश का अधिवेशन कहां पर हुआ था कलकत्ता में कहां था कलकत्ता अब देखिए आपको पता चलगे कलकत्ता में वहा था तब देखिए मान्चीत्र पर भरेंगे कैसी यह हैं आपके सामने मान्चीत्र और के दोरह कहा है वह जनूर बनाईएगा और इसको ऐसे लिखिएगा कैसे लिखें ऑंतिस को का का पहला नंबर का सवाले और यहां अब कलक्त नभी लिखें अगरा प्रसन पूचा गया है अगरा ध्यान दिझे क्या है आपका और जनपा जहां जालिये वाला भाग कि घटना होई थी तो आप सभी को पता है कि अमिरीत सरह में कहा सब्गाइब तीने परता है आपका पंजाब में चले आपको मांचितरते पर पंजाब बताते है और ये ऐ़ नबरे सके नंबर है और यहां पर लिखे दीजिए अमिरित सार क्या लिखेंगे अमिरित सार ठीक इस तरह भर लिजेगा ठीक है अगला सवाल देखिए सभी प्रश्णों को आप तयार कर लिजिए इस प्रश्ण आपको बोड के एकजाम कहां पर देखिए आपका अपको मांचित्र में बता दें कि बिहार कहां पर पढ़ेगा तो देखिए आपका यह उत्तर परदेश के चंपार ठीक है इस मांचित्र को दिखाना आया किचिया ऐसे 29 का कौन सा नंबर है 29 का है और तीसरा नंबर कौन सा नंबर है तीसरे प्रशन का उत्तर है और यहां पर लिखेंगे चंपारा ठीक है इस पकास आप जूरू लिखिएगा अगला प्रसन देखिए आप क्या है कि वहां अस्थान जहां सूती मिल स्रमिकों ने सत्य किया तपर सत्यव किया थे एसको आप लिख लिजिये और याद कीजिए यह आपका अहमदाबाद गुजरात में चलतेम भर कर देखते हैं यह आपका राजस्तान राजस्थान में यहां भाग का घुजत रहे और यह तो बनाएगा चिन और इस तरह लिखिए को 29 कंशन कर अहमदाबाद लिखना मत भूलिएगा दाबाद इस राप इस मांचित्र को भर सकते हैं ठीक है अगला प्रसन देखिए अगला प्रसन आपका क्या पूछा गया है वह जन पर जहां चौरी-चौरा की घटना घटित हुई थी कहां पर गटित हुई थी यह घटित हुआ था गो गोरकपूर गटना कहां पर गोरकपूर में और यह पर पढ़ता है आपका अपका उत्तर परदेश में चलिए आपको मांचित्रा में दें कैसे बरना और जितना भी पाइंट बता रहें 29 का को तीसरा जिए लिखना मत भूरिए तो एक्जाम मदर आपका नंबर कार्ट लिखेंगे गोरख पूर ठीक यहां पर आप देखें यह साफ सुत्र यहीं मानचित्र बरेंगे तब पूरा आपको नंबर मिलेगा ठीक है और भरने का तरीका भी आपको बता चुके हैं तीस तरह जुरूर भरिएगा अभी राज के बारे में नहीं जानते कौन सा राज कहां पर पर उसके बारे में डिटेल में आसानी हो ठीक है अगला प्रशन चलिए आपको बताते हैं देखें आप 39 का यहां से प्राणा होता है अब 29 में देखिए निमरिकित अस्थानों के यह भी आपको मानचित्र से संबंधित हैं मानचित्र में ध्यान दिजिए कैसे प्रष् अधे जैसे उड़िष्यार राज के प्रमुक्य नदि इस चिनदाके द्वारा दिखाना है तो पहले आपको यहीं पता होना चाहिए कि उड़िषफाराज कौन सी नदी है तो उड़िष्यारा को बाता है महा नदी format कौनसा राज में कौन से नदीब आती है महानधी नदी चलिए पहरे आपको बताता है तब तक बहरत नहीं सकते हैं यह बता है कि आपका पस्चिम बंगल पस्चिम बंगल सटा हुआ नीचे थोड़ा साइंगे यह पढ़ता है आपका उडिसा आपको इस चिन के द्वारा दिखाना है ऐसे बनाना है और यहां पर लिख दीजिएगा ऊंतीस खा का पहला सवाल ता और यहां पर लिखेंगे महा नधी ठीक जितने थी प्रश्न पता iन सभी प्रश्णों को एक जगा लिख यह प्रस्णों को जरूर तयार कीजी ठीक है अगला ध अगला प्रशन आपकर प्रस्ण क्या है कि मत्युपाल देखानाई भोपाल यह आपका है मांचित्र में देखेंगे आप तो यह पढता है आपका क्या मद्य-पर्देश नंबर का यह था है लिखेंगे बोपाद प्रश्ण के संख्या लिखना मत भूलिएगा कौन सा है तो नंबर का यह दूसरा नंबर इस तरह दिखा दीज़ेगा ठीक है यहां पे बोपाद लिखना मत भूलिएगा अगला नमबर देखिए अगला क्या है आपका कि सूतीवस्त्र उद्योग का एक केंद्र यस-yस का निल्किशन के का नास भारत है उद्योग के बारे मिदस्थन कई भारत में और पांप्र सब्कि بين आप सभी में पता है काहन है यानि उत्तर परदेश में इसको भरना है यह है आपका उत्तर परदेश ठीक है देखिए आपको जितने भी मांचित्र वाला सवाल करता है डेली वीडियो देखते रहेंगे सभी राज जी के बारे में और किस प्रशन का इंसर कैसे लिखेना आप सभी को देटेल में पता चल जागा अब डेली जितने भी वीडियो समाजी विज्ञान हो गया हिंदी का पेपर हो गया अंग्रेजी हो गया सभी पेपरों के बारे में आप सभी को बताते हैं सभी important question कराते हैं जो 2025 में आपको देखने के लिए सभी प्रशन आपको मिलेगा अब देखिए उत्तर परदेश में देखा नहीं सब्स演つोंतर शुच्तव करें अब ढूवक क्या देखाने हैं अगला प्रसन देखिए कि एक प्रमुक लोग उत्पादक छेटर को चिंद्वारा दिखा ना है लोग अ है कहां पर दिखाएं गता है जाड़ थिए पड़ते हैं तो चलिए आप इसको द Hayır के Absolutely store от देखेंगे लेकर यह वला भाग दरता है। इससे सठाम हुआ यह यह हो था है यह होता है आपका जार खण्ड और इस में लीगनाब हना है एक बंदरगा ताना हे यह कोच्चि में तर्ट पर बंद्रगा क्या है सकते कोची बंद्रगा है क्या है कोच्ची बंद्रगा इस प्रस्टों की लिए कोच्ची बंदरगा अब पस्ची में तट पर कोच्ची बंदरगा है कहां पर देखिए यहां पर मांचित्र में देखिए यह केरल क्या पड़ता है आपका कोच्ची बंदरगा यहां पर पड़ता है ठीक है ठीक है यहां पर कैसे बरेंगे आपको किस चिन के द्वारा दिखा यहां पर दिखा दिए गार और यहां पर दिखा दिए गार ना रहता है तो जितना प्रश्ण बता है आपको इसी तरह मानचीत्र वाले सभी सवालों को आपको अच्छे से करना है ठीक है यदि आप जैसे बता है उस तरह बरते हैं तो आप एक नमबर भी नहीं काटेगा ठीक है और यदि मेरी मेहनत आपको कैसा लगा कमेंट बाक्स में आप जरूर बताईए ठीक है और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक सेर कीजिए और साथ में वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए ठीक है